अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं बनाने लगी हूँ moong ki dal aur uble hue aloo ki biryani। ये बहुत ही आसान है बनानी और बहुत ही मज़े की बनती है, ठीक है। आप इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा और महंगे चिकन की बिरयानी को आप भूल जाएंगे। तो चलिए इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले आपने moong ki dal को boil कर लेना। आपने इसको ज़्यादा जो है सीरा नहीं करना, यानी कि जिस तरह हम चावल boil करते हैं उसमें कनी रखते हैं ना, इस तरह हमने moong ki dal में भी कनी रखनी है। और उसके बाद हमने आलू boil कर लिए हैं, ठीक है। दरमियानी साइज़ के आलू आपने boil कर लेने हैं। और फिर आपने एक कढ़ाई ले लेनी है, उसमें डाल लें ऑयल और इसमें डाल दें तीन कटे हुए प्याज, चॉप किया हुआ लहसुन और इसको अच्छे से हिला लें। आपने लहसुन और प्याज को जो है अच्छी तरह से ब्राउन कर लेना, ठीक है। ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। ये देखिए हमारा प्याज और लहसुन जो है ब्राउन होना शुरू हो गया है। ये देखिए जी हमारा प्याज जो है ब्राउन हो गया। इसमें शामिल कर लूँगी अदरक और टमाटर। तीन मैंने टमाटर ले लिए थे, ठीक है। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको आपने तकरीबन दो मिनट के लिए ऐसे भूनना है, ठीक है। और इसके बाद शामिल कर देंगे dardar mirch 2 tbs, ठीक है। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और नमक 1 tbs, haldi half tbs शामिल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे मसाले को, ठीक है जी। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी ये hari mircheं हैं जो मैंने जो है ग्राइंड की हुई हैं, ठीक है, ये शामिल कर दूंगी। और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। हमने मसाले को अच्छी तरह से भून लिया। अब इसमें मैं डाल दूंगी boil जो दाल हमने की थी उसको मैं शामिल कर लूँगी, ठीक है। हमने इसको ज़्यादा दाल को ज़्यादा सीरा नहीं किया था, जो थोड़ी बहुत कसर है वो जब तड़का हम भूनेंगे तो इसमें जो है दाल अच्छी तरह से गल जाएगी, ठीक है जी। इस तरह से आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसको दो से तीन मिनट भूनने के बाद इसमें शामिल कर दूंगी chicken cubes। ये एक chicken cubes है जो इसमें मैं शामिल करने लगी हूँ, ठीक है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें डाल लूँगी boil आलू। आप चाहें तो इसको जो है दो पीस भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं इसमें साबुत ही शामिल करूँगी।
आलू शामिल कर लेने के बाद इसको हमने दो से तीन मिनट तक जो है भूनना है, ठीक है। ये देखें, इसको हमने अच्छी तरह से भून लिया है। अब इसका मैं कर दूँगी फ्लेम ऑफ। इसके बाद आप एक देगची ले लें और इसमें पानी डाल लें, ठीक है। जितने चावल आपने लेने हैं उसके हिसाब से आपने पानी डाल लेना है, ठीक है। और पानी को बॉयल आने के बाद मैं इसमें चावल शामिल कर लूँगी, ठीक है। चावल शामिल कर लेने के बाद इसको मैं अच्छी तरह से हिला लूँगी, ठीक है जी। और इसमें शामिल कर लेंगे टू टेबल स्पून नमक, ठीक है जी। नमक ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको चावलों को उबलने के लिए रख देंगे, ठीक है। आपने ज़्यादा चम्मच नहीं चलाना है। ये देखें जी, हमारे चावल जो है गल चुके हैं। ज़्यादा नहीं आपने गलाने, यानी कि एक कनी आपने रखनी है इसमें, ठीक है। सीरा नहीं करने, जो बाकी कसर होगी वो जब हम दम लगाएंगे तो वो हमारे चावल गल जाएंगे अच्छी तरह से। अब मैं कर दूँगी फ्लेम ऑफ और इसका पानी निचोड़ लूँगी, ठीक है। इसके बाद आपने जो है कढ़ाई ले लें, उसमें जो है वो चावल इस तरह से डाल लें, ठीक है। इस तरह से मैं चावल डाल लूँगी सबसे पहले। इस तरह से चावल डाल लेने के बाद अब इसके ऊपर मैं दाल और जो आलू का जो है सालन है वो डाल लूँगी, ठीक है। इस तरह से आपने डाल लेना है। और इसके बाद जो बाकी मेरे पास चावल बच गए थे उसको मैं सारे चावल इसमें शामिल कर लूँगी जो बाकी बचे हैं हमारे पास, ठीक है। इस तरह से आपने अच्छी तरह से इसको फैला लेना। अब आपने इसमें डाल देना है ज़रदा रंग, पानी में डाल लें, दूध में डाल लें, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। और इसके ऊपर डालूँगी लेमन और हरा धनिया, ठीक है जी। इस तरह से आपने हरा धनिया डाल देना है और इसको आपने रख देना है दम पे। पाँच मिनट के लिए इसको हम दम पे रख देंगे। ये देखें जी, पाँच मिनट के बाद हमारे जो है चावल जो है रेडी हो चुके हैं, ठीक है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। इस तरह से आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको और इसको हम कर लेना है डिश आउट, ठीक है जी।
अच्छा जी, ये हमारी रेडी हो गई है moong ki dal aur uble alo की मज़ेदार बिरयानी। इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया करें। और जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।